तो दोस्तों Windows 7 जो आपकी एक्सपायर हो चुगी है, यह ऐसे एक्सपायर हो चुगी है, लोग यूज कर रहे हैं, अलग बात है, बागे हैं, फाइनली गूगल वालों ने भी अपनी सर्विसे इससे विड्रॉ कर लिये, तो अगर अभी भी भी आप Windows 7 यूज करोगे न, तो बहुत बार, यार, Community Post Post में मुझे पता चलता है, हरान हो जाता हूँ भाई, तो हाँ, अभी भी देखा जाए तो Windows 7 के audience base कम नहीं है, पर आप भाई, शिफ्ट होने का टाइम आ गया, अब तो आपको यार, बाई-बाई, टाटा, गुडबाई, जो बोलना चाहूँ, बोल कि क्योंकि यार, देखो, दस साल चली एक तो, 2009 के आसपास इसको रिलीस करा गया था, और 2020 में यह basically expire हो गई थी, अचाह, इसका क्रेज आप इसी चीजसे समाझ सकते हो, 2020 के आसपास यह expire हो गई है, पर अभी भी इसकी यार, जब एक estimation निकाला गया, तो 100 million, और भाई, बहुत बड़ा number है, इतने PC अभी भी ऐसे हैं, जो Windows 7 को यूज कर रहे है, खुद सोच के देखो, मतला अभी भी बहुत लोग है, जो थोड़ा सा PC को अपग्रेड नहीं करना चाहरे, या हो सकता है उनका software support नहीं कर रहा हो, या बहुत सारे अलग भी reasons है, उसके कारण वो भी भी Windows 7 दूसरों को क्या गोलना, मेरे पास खुद देख सकते हैं, यहां पर Windows 7 की CD, आस तक मैंने एक ही Windows की CD, वैसे यह बनाए बुनी वाली है, पर आँ एक ही है, और वो Windows 7 की है, तो समाझ सकते है, Windows 7 का crazy अलग है, पर अलविदा कहने का time आ गया, ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, द क्या इनोने है, यह चीज़ आर्टिकल में पता चला, कि Google वालों ने अपना जो Chrome है, इन का basically, आजा Chrome को आपने देखा होगा, अपडेट मिलते रहे है, तो वो अपडेट Windows 7 पे मिल रहे थे, पर अब वो चीज़ खतम होने जा रही है, अगले साल के FAP 7 के आसपस वो date रहने जब Google वाले last update देंगे अपने Chrome का, अगर आप Windows 7 या फिर 8.1, Windows 8.1 को थोड़ा कम मैंने consider करा, ज्यादा F7 का ही रहता है, तो अगर आप यह दोनों वर्जन यूज़ कर रहे हो, तो वो last update होगा, तो दसवा update आप बोल सकते हो, और वो last रहेगा Windows 7 के लिए, तो हाँ, उसके अपडेट नहीं मिलेगा, अचा उसके बाद आप Chrome यूज़ नहीं कर पाओगे, बिल्कुल कर तो पाओगे, पर देखो Chrome ऐसा browser है जिस पर vulnerabilities का हमेशा से effect बहुत ज्यादा रहा है, आपने खुद ही देखा है, नोटिस करते हो, काफी पर update भी मैं आपको कर देता हूँ, तो अपडेट नहीं मिलेगा, उसका patch नहीं आएगा, तो उसको safe याद, बिल्कुल नहीं है, यूज़ करना, तो at the end देखो पहले ही आप बहुत risk में थे, ये बाद तो आप मानोगे, पर आप और ये risk बढ़ जाएगा, क्योंकि अर्थ सिंपल सी चीज है, अगर कोई PC इंटरनेट चाहिए, उसके बाद ब्राउजर ही तो होता है, सब कुछ को डील करने के लिए, तो वहाँ पर Chromie आपको अलविदा कहना पड़ेगा, हाँ दूसरे ब्राउजर कब तक support देंगे, क्योंकि सब जाहतर ब्राउजर आप जानते हो Chromium बेस रहते, तो कब तक किसक इस्टम में 2GB RAM है, आई बटन पर वीडियो मिल जाएगी अगर आपको अपग्रेड व अपग्रेड करना है, साथी साथ Windows इंस्टॉल करना is not a tricky process, simple सी चीज़, सच बात है यह तो, आप चाहो तो easily यार Windows 10 इंस्टॉल कर सकते हो, हमने तो कितनी सारी Windows 10 की वरजन चेक आउट क कॉमेंट में बताओ भाई, एक पर फिर से environment गरमा गरम कर दो Windows 7 लिख के मेरे को जितना उमीद है, बागी चलो यार इस वीडियो में इतना ही, पसंद आई हो तो बिल्कुल भाई, लाइक करना, सब्सक्राइब कर सकते हो यार अगर ऐसे टेक रिलेटेड वीडियो पसंद है शेयर बिल्कुल यार दोस्तों को चौका दो भाई, Windows 7 जा रहा है, मिलते हैं यार नेक्स वीडियो में तब तक के लिए भाई यार, जय हिंग, जय भरत बंदे, मातरा